जय हिंद सभी को। बेटा सबसे पहले तो आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। और चैनल के माध्यम से मैं आप लोगों के साथ जो महत्वपूर्ण सूचनाएँ होती हैं वो साझा करता हूँ हमेशा। और आज भी ये वीडियो जो है मैं तीन भागों में बांटूँगा और उसी के अकॉर्डिंग आप इसको देखना। वीडियो के जो तीनों पार्ट्स हैं वो इस प्रकार से रहेंगे। पहला सेक्शन जो है मैंने एडमिशन वाले बच्चों के लिए दिया है क्योंकि एडमिशन बहुत महत्वपूर्ण प्रोसेस होती है तो एडमिशन के ऊपर है। एक सेक्शन जो है मैंने पूरा आप लोगों के Exams के ऊपर लिया है। Exams कौन से? Exams लिए हैं मैंने आप लोगों के जो होने वाले हैं सेकंड और फोर्थ सेम के। और एक सेक्शन जो है मैंने आपके रिजल्ट सेक्शन के ऊपर लिया है। तो मेरा उद्देश्य है कि इस वीडियो में मैं आप लोगों के लगभग सभी जो कंसर्न है, जो इश्यूज हैं, उनको कंसिडर करूँ। जो बीए पार्ट फ़र्स्ट सेमेस्टर के बच्चे हैं जिन्होंने अभी एडमिशन लिया है ना, और वो चैनल को सब्सक्राइब करके चलें, क्योंकि उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि किस तरीके से चीज़ों को डील किया जाता है और किस तरीके से आगे बढ़ा जाता है। मैं उनको सारी चीज़ें इस चैनल के माध्यम से ओपन अप ऑफ करके बता दूँगा, सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर कर दूँगा जो आगे चल के उनके लिए बहुत काम आने वाली है। देखिए अभी जो है B A B S C B com part first का जो है list आ चुकी है। तो बीएससी और बीकॉम में तो किसी बच्चे को दिक्कत नहीं है, सब्जेक्ट अलॉटमेंट उनका ऑटोमेटिक हो जाता है। बीए में सब्जेक्ट कई कॉलेजों में 12, कई कॉलेजों में 13 तारीख तक आ जाएगी। क्लासेज आप लोगों की संभवतया 16 अगस्त से, वैसे तो शुरू हो जाएगी 10 तारीख से ही, ये मान के चलो हो गई, ये मानो वो ऑफिशियली, बट जो रेगुलर क्लासेज हैं वो 16 अगस्त के आसपास से आप लोगों की बिल्कुल रेगुलर आना आप लोग शुरू कर सकते हैं, वो शुरू हो जाएगी। तो ये कट ऑफ रहेगा आप लोगों के लिए। जिन बच्चों का एडमिशन नहीं हुआ है, गर्ल्स कॉलेज की मैं बात कर रहा हूँ, गर्ल्स की बात मैं स्पेशली कर रहा हूँ, तो एक तो यदि आपके ईडब्ल्यूएस है तो आप अभी भी government arts girls college Kota में फॉर्म भर सकते हो, 16 तारीख लास्ट डेट है। बाकी स्टूडेंट्स जो है government girls college Rampura, government girls college Rampura में अभी सीट खाली है, 16 तारीख तक फॉर्म भरे जा रहे हैं ऑनलाइन, तो ई मित्र के माध्यम से आप लोग वहाँ फॉर्म भर सकते हैं। वहाँ सभी कैटेगरी की सभी सीटें खाली हैं, तो वहाँ पर कोई इशू नहीं है। अच्छी सब्जेक्ट है, अच्छा कॉलेज है, कोटा में ही है, कुनाड़ी में स्थित है, तो यहाँ पे आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा जो बच्चे पूछ रहे थे कि सर कुछ अगली list और आएगी क्या, तो अगली list सिर्फ वहीं आएगी जहाँ सीटें खाली हैं, और कुछ पॉइंट्स में कहीं पॉइंट फाइव कोई पॉइंट सिक्स परसेंटेज से कम है कट ऑफ से, तो उनका एडमिशन हो सकता है। बाकी ऐसे नहीं कि कोई जैसे किसी को बयासी कट ऑफ है और पचहत्तर परसेंट है तो उसका हो जाएगा, वो संभव नहीं है, थोड़ा बहुत अंतर आ सकता है। अब हम बात करें टाइम टेबल के ऊपर और Exams के ऊपर, क्योंकि बच्चों के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। आ, मैं आपको बता दूं बेटा कि आप लोगों के जो Exams हैं वो राखी के ठीक बाद प्रस्तावित है। प्रस्तावित ही बताऊंगा अभी क्योंकि एग्जैक्ट कोई सूचना या डेट अभी है नहीं अपने पास। आप लोग ये मान करके चलें कि आप लोगों के पेपर जो हैं रक्षाबंधन के बाद कभी भी शुरू हो सकते हैं। उसी को कट ऑफ माने और जो टाइम टेबल है अगले दो तीन दिनों में आ जाएगा। तो टाइम टेबल मेरे सामने अगले कुछ दिनों में आ जाएगा। ये आप तो तय मान के चलें। और कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर आपने पहले भी बताया था बट उसके अकॉर्डिंग नहीं हुआ। बेटा मैंने पहले भी कहा है कि ये चीज़ें जो हैं एक प्रकार से प्रोजेक्शन होता है, अनुमान होता है। कहीं ऐसा नहीं है कि आपको एग्जैक्टली चीज़ें बच जाए मिल जाएंगी। एग्जैक्टली तो आपको देखो यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा से ही मिलेंगी और उनकी वेबसाइट से मिलेगी। हम सिर्फ आपकी सहायता के लिए हैं और थोड़ा बहुत आपको बता देते हैं कि कब क्या कैसे होगा। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम लोग किसी कोटा यूनिवर्सिटी की कोई प्रॉपर को खबर होती है उसको लीक करने के लिए यहाँ पर बैठे हुए हैं। ऑफिशियल्स हैं हम लोग, आधिकारिक तौर पर जो बच्चे मुझे जानते हैं, मैं कोई प्रॉपर यूट्यूबर वाली स्थिति में तो हूँ नहीं, एज ए ASSISTANT PROFESSOR काम कर रहा हूँ, तो ऐसा नहीं होता है कि आप लोग ये सोचें कि मैं बिल्कुल एग्जैक्ट डेट बता दूँ, वो संभव भी नहीं है। जो चीज़ें होती हैं कहीं ना कहीं जो इनपुट होते हैं उसके बेसिस पर होती हैं। तो आप लोग तय मान के चलें कि आपके Exams जो है राखी के बाद कभी भी शुरू हो सकते हैं, उसी के हिसाब से आप लोग तैयारी रखें। एमए के भी जो है सेमेस्टर वाले बच्चे वो तैयार रहें, इसी के अकॉर्डिंग ये चीज़ें चलेंगी और इसी के अकॉर्डिंग आपको ध्यान भी रखना है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। इसके अलावा जो रिवेल की प्रक्रिया है, तो रिवेल का आप लोग ध्यान रखें। रिवेल में इस बार जो है सेमेस्टर के जो रिजल्ट्स आए हैं बीएससी और बीकॉम के, उनके रिवेल के फॉर्म शुरू हो चुके हैं। BA BSc BCom final year के रिवेल के फॉर्म ख़त्म हो गए। हार्ड कॉपी आप अभी भी यूनिवर्सिटी भेज सकते हो नेट की मार्कशीट के साथ, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको जो है उसमें ओरिजिनल मार्कशीट लगानी पड़े। हालांकि फॉर्म में लिखा हुआ है ओरिजिनल मार्कशीट, बट वो नेसेसरी नहीं है। अब हम आते हैं रिजल्ट सेक्शन के ऊपर। इसका वेट बच्चे बहुत दिनों से कर रहे हैं। देखिए BA BSc BCom final के तो आ गए सारे, तो फाइनल के रिजल्ट सब लोग आ चुके हैं। अब जो रिजल्ट शेष हैं, देखिए बीएससी बीकॉम सेमेस्टर वन के भी आ गए, तो ये भी कहानी ख़त्म हुई। अब जो बचे हैं वो क्या है, देखिए बीएससी सेकंड बचा है और बीए सेकंड बचा है और बीए फर्स्ट बचा है, और इसके अलावा जो है एमए के सारे रिजल्ट बचे हैं, जो मोस्टली रिजल्ट है एमए के वो बचे हुए हैं। तो इन रिजल्ट्स के ऊपर हम लोग थोड़ा सा डिस्कशन करना चाहेंगे। देखिए जिन बच्चों का रिजल्ट आ गया है, एक तो सेमेस्टर वाले बच्चे परेशान नहीं हों, उनका रिजल्ट कुछ भी आए वो लोग सेकंड सेमेस्टर देंगे, पहले तो ये ध्यान रखें। बीए का रिजल्ट आपका कुछ भी आए फर्स्ट सेमेस्टर का, चाहे फेल हो पास हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिन पेपरों में बैक होगी वो सेकंड सेमेस्टर, वो थर्ड सेम के साथ लगेंगे। वो किसके साथ लगेंगे? थर्ड सेम के साथ लगेंगे। सेकंड सेमेस्टर से रिलेटेड इश्यूज यहीं पर आपके सेकंड सेमेस्टर में सिर्फ सेकंड के ही पेपर होंगे, तो परेशान नहीं होना है। बीएससी और बीए सेकंड ईयर के रिजल्ट आगामी तीन से चार दिनों में आने की पूरी पूरी संभावना है, पूरी पूरी संभावना है। मेरे सामने शायद बीएससी का तो एक दो दिनों में, और इसके बाद जो है आपके बीए का भी बेहद जल्दी आ जाएगा। तो ये बिल्कुल इस चीज़ को लेकर के ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, ये जल्दी आप लोगों का आ जाएगा। एमए के रिजल्ट्स के ऊपर यदि हम लोग डिस्कस करें तो एमए का रिजल्ट इस वीक में, इस वीक का मतलब होता है पूरा मंडे टू सैटरडे, तो मंडे से सैटरडे के बीच में आप लोगों के पीजी के भी रिजल्ट मेरे हिसाब में आना शुरू हो जाएंगे। अब ये कब तक आते हैं सब्जेक्ट वाइज ये एक अलग इशू है, बट शुरू हो जाएंगे। बीएड वाले बच्चे बहुत सवाल करते हैं। आ, मैं बीएड वाले बच्चों से सिर्फ यही कहना चाहूँगा बेटा, बी एस बी एड हो चाहे बी ए बी एड हो, आ, आप लोगों को थोड़ा सा और बच्चों से ज़्यादा समझदार होना चाहिए, क्योंकि आप लोग भावी शिक्षक हैं। तो भावी शिक्षकों में एक जो गुण होना चाहिए वो है धैर्य। तो आप लोग अपने धैर्य को सिद्ध करें कि आप लोगों में धैर्य है। आपके Result को लेकर के update देना थोड़ा सा मुश्किल इसलिए होता है कि आपके कुछ चीज़ें अलग होती हैं बाकी लोगों से, आपके लेसन्स होते हैं, आपके क्लासेज अलग वे में होती है, आपके इंटर्नशिप होती है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। अलग अलग कॉलेज होती हैं, अलग अलग कॉलेजों में अलग अलग टाइमिंग्स होती हैं, तो इसलिए कई बार आपके लिए सूचनाएं देना हम लोगों के लिए उतना आसान नहीं होता। फिर भी मुझे लगता है कि अगले 10-12 दिनों में आप लोगों के भी रिजल्ट्स के आने की संभावना है और आप सभी को शुभकामनाएं मेरी तरफ से रहेंगी। Wishing you all the best और गुड लक। जो चीज़ें समझ में नहीं आए आप लोग कमेंट करके पूछिएगा, मैं रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करके चलें। आप सभी को शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट और गुड लक। Thank you बच्चों।